तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों एक अपडेट आई है ग्रुप डी जो रिजल्ट है उसको लेकर, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों मामला उलझ सकता है, ये भी मैं आपको बता दूं। मामला क्यों उलझ सकता है, क्योंकि दोस्तों सुनने में ये आया अभी अभी कि जो ग्रुप सी का रिजल्ट है, कल भी सुबह सॉरी सुबह खबर आई थी कि ग्रुप सी का रिजल्ट हम बाद में निकालेंगे और ग्रुप जो डी है उसका रिजल्ट पहले निकालेंगे। ये HSSC चेयरमैन की तरफ से बयान था, आप सभी ने सुना भी होगा और देखा भी होगा ये। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो अब खबर आई है वो वैसे तो जो डी ग्रुप का रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए तो ठीक है, लेकिन कुछ उन जो वो हैं उन वो भी संतुष्ट नहीं हो गए इस निर्णय से, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मामला दोस्तों काफ़ी उलझा के रख दिया इन्होंने, क्योंकि जो सीएम मनोहर लाल खट्टर हैं वो बोल रहे हैं कि हम ग्रुप सी का जो रिज़ल्ट है वो पहले निकालेंगे, ग्रुप डी का रिज़ल्ट बाद में आएगा ताकि कोई दिक्कत ना हो। पहले तो ये बयान आया था, उसके बाद जो ग्रुप डी को लेकर रिज़ल्ट आया था वो ग्रुप डी को लेकर सॉरी जो बयान आया था भोपाल सिंह खदरी का कि अभी हम जो ग्रुप डी की भर्ती है वो अभी नहीं करेंगे, और उससे पहले ग्रुप डी को लेकर वो सॉरी जो हमारे सीएम मनोहर लाल खट्टर उनका भी बयान आया था कि रिजल्ट तैयार है लेकिन ग्रुप सी रिजल्ट पहले। तो ये मामला काफ़ी उलझा के रख दिया है। अब अगर ग्रुप सी का रिजल्ट पहले आता है तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि जो ग्रुप सी है वो एक तरफ हो जाएगा और जिसको ग्रुप सी में लगना होगा, मतलब जिसका ग्रुप सी में नंबर आएंगे वो ग्रुप सी में लग जाएगा और ग्रुप डी वाला मामला अलग हो जाएगा। आज दोस्तों जो अभी अभी खबर आई है कि चेयरमैन साहब या HSSC है वो गुहार लगा रहा है कोर्ट से। जी दोस्तों, कोर्ट से क्या गुहार लगा रहा है कि जो आपका रिजल्ट है, जो आपका रिजल्ट है ग्रुप डी का, अगर दोस्तों ये गुहार ही लगानी थी तो पहले क्यों नहीं लगा, ये भी एक सवाल उठेगा। और जो भर्तियां हैं अब इलेक्शन के नज़दीक ही क्यों ऐसा हो रहा है, जो मुझे लग रहा है पर्सनली, मैं आपको बताऊं कि सरकार है जो वो लोकसभा चुनाव से पहले ग्रुप डी की भर्ती पूरा पूरी करना चाहती है और ग्रुप सी की भर्ती जो भी बचा हुआ आपका मामला ग्रुप सी का, वो विधानसभा तक लेना चाहती है। मुझे तो ये लग रहा है अभी अभी मेरी वीडियो के नीचे एक कमेंट भी आया था कि जो ये मामला है इलेक्शन तक लेकर जाएंगे, क्योंकि बातें तो कुछ ऐसी हो रही है, क्योंकि पहले इन्होंने बोला था कि हम जो ग्रुप सी का पहले निकालेंगे, ग्रुप डी का मामला बाद में। तो अब देखने वाली बात ये है, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आज क्या खबर आई है। खबर ये है दोस्तों कि जो आपका ग्रुप डी को लेकर HSSC कोर्ट में याचिका दायर, यानी याचिका दायर की है, यानी अनुमति मांगी है कोर्ट से कि हमने जो ग्रुप डी का रिजल्ट जारी करना है हम नब पिचानवे में से जारी कर देंगे। जो भी मतलब पाँच नंबर का कोर्ट में मामला चला हुआ है उन बच्चों को छोड़ देंगे, और जिनको पाँच नंबर नहीं मिलने या पाँच पचानवे में से हम, हम रिजल्ट निकाल देंगे ग्रुप डी का। तो सवाल एक तो ये उठता है कि ये पहले क्यों नहीं किया गया, अब जब इलेक्शन आया है तो क्यों हो रहा है ये सब? क्योंकि सरकार तो पहले ही बोल चुकी है ग्रुप सी का हम पहले निकालेंगे, ग्रुप डी का बाद में आएगा। अब क्या ऐसा राजनीतिक, क्या ये राजनीतिक दबाव भी हो सकता है HSSC के ऊपर, मैं आपको बता दूं, क्योंकि इलेक्शन बहुत नज़दीक है और सरकार पता नहीं क्या क्या करती है इलेक्शन के टाइम पे। तो क्या ये राजनीतिक दबाव है? अगर एक बार आप ये कमेंट भी ज़रूर कर दें कि क्या आप चाहते हैं कि ग्रुप सी भर्ती पहले ना हो ग्रुप डी से, या ग्रुप डी पहले होने चाहिए या ग्रुप सी पहले होना चाहिए। आप कमेंट में आप अपनी राय ज़रूर दे दीजिएगा। तो अब ये खबर आई है कि जो कोर्ट में सरकार ने याचिका दायर की है, गुहार लगाई है कि जो पहले ग्रुप डी का जो रिजल्ट है हम वो जारी कर दें, या अनुमति मांगी है कोर्ट से कि हम पहले ग्रुप डी का रिजल्ट जारी कर दें कि जो पिचानवे में से जारी कर देंगे, जो बाद में वो देखा जाएगा, मतलब जो बच्चे रह जाएंगे वो बाद में देखा जाएगा। अब क्या ये सही हो रहा है या गलत हो रहा है, इसके बारे में आप अपनी राय ज़रूर दे दीजिएगा। लेकिन जो मेरा मानना है, ये एक राजनीतिक स्टंट पर आपकी भर्तियां अटकी पड़ी हैं, क्योंकि भर्तियां कभी की पूरी हो जाती, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि पहले भी तो रिजल्ट निकाला इन्होंने ग्रुप सी का, अब क्या ऐसी दिक्कत आ गई है कि हम पहले ग्रुप डी का निकालेंगे, ग्रुप सी का बाद में आएगा। तो मेरा ये मानना है कि जो आपकी भर्तियां हैं वो किसी राजनीतिक दबाव के कारण अटकी पड़ी हैं, कोई समस्या नहीं आ रही है। क्योंकि आपने एक बयान भी देखा था, चेयरमैन ने ये भी, सॉरी जो हमारे सीएम मनोहर लाल उन्होंने ये भी बोला था कि ग्रुप डी का रिजल्ट बिल्कुल तैयार है, ग्रुप डी का रिज़ल्ट बिल्कुल तैयार है, यानी इन्होंने पहले से ही रणनीति बनाई हुई है। जो रिज़ल्ट आपका तैयार है वो पिचानवे में से तैयार किया हुआ है इन्होंने, पाँच अंक हटा के। तो सब कुछ पहले से ही तय है। आपका एक मतलब क्या बोले हम हरियाणवी भाषा में, जैसे फद्दू काट रही है सरकार, ये बोल दें HSSC फद्दू काट रही है, सब कुछ तैयार है। सिर्फ मामले को किसी न किसी तरह से इलेक्शन तक लिया जाए और वोट लिए जाएं। क्या HSSC पर सरकार का दबाव है? क्योंकि आप सभी को पता है, HSSC चेयरमैन भी जानते हैं कि ग्रुप सी अगर हम भर्ती पहले करेंगे, हालांकि सीएम मनोहर लाल ने बोल दिया था कि हम ग्रुप सी भर्ती पहले करेंगे, ग्रुप डी बाद में करेंगे ताकि कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब ऐसा क्या हुआ, मुझे तो लग रहा लग रहा है कि काफ़ी, जो मुझे पर्सनली लग रहा है कि जो सीएम मनोहर लाल ने वायदा किया था, आप सभी को पता है उनतीस को हम उनतीस हज़ार भर्तियाँ पूरी करेंगे, ऐसा कुछ बयान आया था, शायद उसी के चक्कर में ये सब किया जा रहा है। ग्रुप सी बाद में, ग्रुप डी पहले। तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं हो रहा आपके साथ। आप कमेंट में अपनी राय ज़रूर दे दीजिएगा। जो भी हो रहा है रिज़ल्ट को लेकर राजनीति में घुसाया जा रहा है, क्या ये सही है या गलत है, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। तो अपडेट आपने सुन ली होगी बातों बातों में कि ये आ रही है जो आपका ग्रुप डी का रिज़ल्ट है उसको लेकर सरकार ने कोर्ट में गुहार लगाई है कि हम पिचानवे में से जारी कर सकते हैं क्या। हालांकि आपका रिज़ल्ट तैयार है, सिर्फ ये एक कोर्ट से अनुमति मांगी है ताकि हम रिज़ल्ट जारी कर दें, बगैर बताए तो कहीं कोर्ट कोई एक्शन न ले ले। और ये सीधा सीधा सरकार का दबाव है। पहले ग्रुप डी का रिज़ल्ट जारी होता है और रिज़ल्ट आपका बिल्कुल तैयार पड़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कुछ जागने की ज़रूरत नहीं है। ये बोल रहे हैं कि पहले भी यही थी खबर कि हम जाग रहे हैं, ये है वो है, कुछ भी नहीं है ऐसा, सब कुछ तैयार है आपका। सिर्फ ये एक आपके सामने एक फ़िल्म सी शूट कर दी इन्होंने। और अब देखते हैं आगे का मामला क्या रहता है, क्या कोर्ट अनुमति देता है या क्या रहता है। कल कोई खबर आएगी तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये बिल्कुल भी सही नहीं हो रहा जो हो रहा है। आपका क्या कहना है कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।